Good morning to all. Welcome. In this video, we will learn about concept of ecosystem या पारिस्थितिक तंत्र की अवधारणा के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो सबसे पहला प्रश्न है ये है कि परितंत्र क्या है, परितंत्र की परिभाषा क्या है और किस तरह से इस कॉन्सेप्ट का डेवलपमेंट हुआ। तो कोई भी जीव जो प्रकृति में रहता है वो कभी भी अकेला नहीं पाया जाता। सभी जीव प्रकृति में एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं। प्रकृति में पादप समुदाय या जंतु समुदाय का एक दूसरे के बिना रह पाना बड़ा मुश्किल है। तो जो ये संबंध होता है इनके बीच में, ये डायनेमिक संबंध होता है, इसी को हम Ecosystem कहते हैं। तो प्राकृतिक क्षेत्र में जो प्राकृतिक क्षेत्र है उसमें पादप, जंतु और पर्यावरणीय कारकों से सम्मिलित रूप से जो बनने वाला तंत्र होता है वो क्या कहलाता है? पारिस्थितिक तंत्र कहलाता है। जिस तरह से जब हम किसी सिस्टम्स की बात, सिस्टम की बात करते हैं, सिस्टम फिजिकल या बायोलॉजिकल किसी भी तरह का हो सकता है, तो उसमें क्या है, कोई regularly interacting and interdependent components होते हैं जो एक यूनिफाइड होल बनाते हैं, पूरा संपूर्ण कोई इकाई बनाते हैं। System means, system is a regularly interacting and interdependent component forming a unified whole. अब Ecosystem की बात करें तो Ecosystem क्या है? एक इकोलॉजिकल सिस्टम है, एन इकोलॉजिकल सिस्टम। इसमें a community and its physical environment treated together as a functional system. ठीक है, तो कोई पारिस्थितिक क्षेत्र है, पारिस्थितिक कोई समुदाय है, उसमें उसके जो बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट हैं वो आपस में इंटरेक्ट करते हैं और एक फंक्शनल सिस्टम बनाते हैं। इस तरह से ये Ecosystem होता है। जो Ecosystem टर्म है, जो Ecosystem शब्द है, वो सबसे पहले टेंसले ने, एजी टेंसले ने 1935 में दिया था। Ecosystem सब्जेक्ट अपने आप में ऐसा नहीं है कि टेंसले के बाद शुरू हुआ, ये बहुत प्राचीन अवधारणा है। Ecosystem की जो अवधारणा है, पारिस्थितिक तंत्र की जो संकल्पना है, वो टेंसले ने 1935 में प्रतापित, प्रतिपादित की, पर यह अवधारणा बहुत प्राचीन है। टेंसले के अनुसार वातावरण के जैविक और अजैविक कारकों के मिलने से निर्मित तंत्र को पारिस्थितिक तंत्र कहते हैं।
टेंसले के अनुसार जैविक और अजैविक कारकों के मिलने से निर्मित तंत्र को पारिस्थितिक तंत्र कहते हैं। पारिस्थितिक तंत्र परिस्थितिकी की संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई है। ये फंक्शनल और स्ट्रक्चरल यूनिट है। Ecosystem जो होता है, किसी भी जो इकोलॉजी है, किसी भी क्षेत्र की जो इकोलॉजी है, उसका फंक्शनल और स्ट्रक्चरल यूनिट होती है। पारितंत्र पारिस्थितिकी, यदि अब इन सब परिभाषाओं को जो विभिन्न वैज्ञानिक हैं ना, उन्होंने पारिस्थितिक तंत्र को या Ecosystem को अलग-अलग तरीके से परिभाषित किया। किसी भी प्राकृतिक स्थान के जो जैविक सदस्य हैं और अजैविक वातावरण है, उसमें ऊर्जा का प्रवाह और खनिज पदार्थ खनिज पदार्थ चक्र को पूरा करने के लिए जो रचनात्मक और क्रियात्मक पारस्परिक अनुक्रियाएं होती हैं, इन्हीं अनुक्रियाओं के तंत्र को पारिस्थितिक तंत्र कहते हैं। तो सभी वैज्ञानिकों की यदि परिभाषा का निचोड़ कर एक यूनिफाइड डेफिनेशन दी जाए तो हम कह सकते हैं कि पारिस्थितिक तंत्र पारिस्थितिकी की वह आधारभूत इकाई है जिसमें वातावरण के जैविक और अजैविक कारक एक दूसरे पर अपना प्रभाव डालते हैं एवं पारस्परिक अनुक्रिया से ऊर्जा और रासायनिक पदार्थों के निरंतर प्रवाह से तंत्र की गतिशीलता बनाए रखते हैं। यदि हम Ecosystem के कंपोनेंट्स की बात करें, जो पारिस्थितिक पारि, पारितंत्र होता है, यदि हम उसमें कौन-कौन से कंपोनेंट होते हैं तो इन कंपोनेंट को हम बायोटिक और अबायोटिक कंपोनेंट कह सकते हैं। लेकिन यदि Ecosystem के जो फंडामेंटल करेक्टरिस्टिक हैं उनकी बात करें तो यदि स्ट्रक्चरल करेक्टरिस्टिक की बात करेंगे, संरचनात्मक लक्षणों की बात करेंगे, तो उसमें एक तो लिविंग ऑर्गेनिज्म होंगे जिनको बायोटिक कंपोनेंट या बायोटिक फैक्टर्स कहते हैं। Ecosystem में जो दूसरे, दूसरा कंपोनेंट होगा वो नॉन लिविंग या एबायोटिक कंपोनेंट होगा, जिसमें जितने भी फिजिकल या एनवायरमेंटल फैक्टर्स हैं वो आएंगे। इसके अलावा जो Ecosystem है उसके फंडामेंटल करेक्टरिस्टिक में उसका प्रोसेस है उसको देखते हैं। प्रोसेस में, प्रोसेस में किसी Ecosystem में एनर्जी फ्लो कैसे होता है वो, और जो ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक मटेरियल हैं या जो केमिकल्स हैं उनकी साइक्लिंग उस, उस Ecosystem में कैसे होती है, इसके आधार पर Ecosystem का निर्धारण होता है। अगला जो फंडामेंटल करेक्टर है वो है जो Ecosystem होता है कभी स्टैटिक नहीं होता, वो हमेशा डायनेमिक होता है, यानी परिवर्तनशील होता है। जैसे किसी क्षेत्र विशेष की यदि हम का Ecosystem देखें, इकोलॉजी देखें, तो समय के साथ उस एक निश्चित क्षेत्र में परिवर्तन होते रहते हैं। इन परिवर्तनों को हम सक्सेशन कहते हैं, अनुक्रमण, है ना। पारिस्थितिक अनुक्रमण पढ़ोगे आप दूसरे एक वीडियो में, आप जानोगे कि इकोलॉजिकल सक्सेशन क्या होता है। तो इस तरह से जो फंडामेंटल करेक्टर हैं उनमें स्ट्रक्चरल करेक्टर की जो Ecosystem है वो दो कंपोनेंट का बना होता है, बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट। दूसरा, जो भी Ecosystem है उसमें एनर्जी फ्लो या ऊर्जा का स्थानांतरण एक स्तर से दूसरे स्तर को होता रहता है, एक जीव से दूसरे जीव को ऊर्जा का स्थानांतरण होता है। वो हम जब ट्रॉफिक लेवल्स पढ़ेंगे तब देखेंगे, ठीक है। और उसके बाद जब जियो, जू जियोग्राफिकल साइकिल्स देखेंगे तब हम जो मैट, मैटर है उसकी जो साइकिलिंग होती है या केमिकल्स हैं उसकी साइकिलिंग होती है उसको देखेंगे। अ, तीसरा जो फंडामेंटल करेक्टर होता है वो इसकी डायनेमिक नेचर है, यानी उनका जो कॉन्स्टिट्यूएंट है किसी Ecosystem का वो परिवर्तनशील होता है, समय के साथ परिवर्तित होता है, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं पारिस्थितिक तंत्र के प्रकार। पारिस्थितिक तंत्र है, प्रकृति में विभिन्न प्रकार के पारिस्थितिक तंत्र पाए जाते हैं। ये सभी मिलकर एक बेहद पारिस्थितिक तंत्र का निर्माण करते हैं जिसे हम जीवमंडल या बायोस्फीयर कहते हैं। यानी हम छोटी-छोटी क्षेत्रों को देखें तो वहाँ पर छोटे-छोटे पारिस्थितिक तंत्र पाए जाएँगे, लेकिन हम पूरे प्लानेट का यानी पूरी अर्थ का, पृथ्वी का कोई एक पारिस्थितिक तंत्र मान लें तो ये एक बायोस्फीयर कहलाता है। तो इस तरह जो प्रकृति है उसमें विभिन्न प्रकार के पारिस्थितिक तंत्र पाए जाते हैं और ये सभी मिलकर एक वहद पारिस्थितिक तंत्र का निर्माण करते हैं जिसे जीवमंडल या बायोस्फीयर कहते हैं। जीवमंडल में जो पारिस्थितिक तंत्र या इकोसिस्टम्स पाए जाते हैं उनको हम दो भागों में बांट सकते हैं। पहला प्रा-, प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र या नेचुरल इकोसिस्टम्स, ठीक है, और दूसरा आर्टिफिशियल Ecosystem या कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र। प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र ऐसे पारिस्थितिक तंत्र होते हैं जो प्रकृति में स्वतः ही जो प्राकृतिक अवस्था है उसके अनुसार चलते रहते हैं, और इन जो नेचुरल इकोसिस्टम्स हैं इनमें ह्यूमन इंटरफेरेंस नहीं होता, मानव का इसमें ज़्यादा हस्तक्षेप नहीं होता। प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र को आवास के आधार पर हम पुनः विभाजित करते हैं, जैसे टेरेस्ट्रियल Ecosystem, ठीक है, टेरेस्ट्रियल का मतलब स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र। क्या होते हैं ये? इस स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र, ठीक है, और दूसरे एक्वेटिक यानी पारिस्थितिक तंत्र, जलीय पारिस्थितिक तंत्र। जलीय पारिस्थितिक तंत्र को फर्दर हम दो भागों में बांट सकते हैं, फ्रेश वाटर पारिस्थितिक तंत्र या अलवण जल पारिस्थितिक तंत्र या फ्रे, फ्रेश वाटर Ecosystem. दूसरा मरीन Ecosystem या जिन्हें लवणीय जल पारिस्थितिक तंत्र कहते हैं। तो जो टेरेस्ट्रियल Ecosystem है ये जो ज़मीन है, स्थल है, उस पर पाए जाने वाले पारिस्थितिक तंत्र हैं, जैसे वन हैं। क्या हैं? वन हैं। स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र के यदि हम उदाहरण बात करें तो ये क्या है, स्थल पे पाए जाते हैं, जैसे वन, वन पारिस्थितिक तंत्र जो हैं वो घास के पारिस्थितिक तंत्र हैं। किसके? घास के पारिस्थितिक तंत्र हैं। इस तरह से मरुस्थल है, जैसे है ना, मरुस्थल। तो ये जो पारिस्थितिक तंत्र होंगे ये सब क्या हैं, ये टेरेस्ट्रियल Ecosystem के प्रकार हैं। इसी प्रकार जो एक्वेटिक Ecosystem है उसमें हमने देखा दो प्रकार के होते हैं, पहला अलवण जलीय पारिस्थितिक तंत्र और दूसरा लवणीय जल, लवण जल, लवणीय जल पारिस्थितिक तंत्र या मरीन Ecosystem. तो जो अलवणीय जल है ये फ्रेश वाटर है, ये दो प्रकार का हो सकता है। कैसा कैसा? एक तो प्रवाहित और दूसरा जल। एक तो होता है जो प्रवाहित होता रहता है वो जल है, है ना, रनिंग वाटर है। दूसरा स्थिर वाटर, स्थिर। तो इन दोनों का जो पारिस्थितिक तंत्र Ecosystem है वो अलग-अलग हुआ, ठीक है। जैसे झरना का है, नल, ना, नदी का है, कोई नाला है उसका है, झील तालाब हैं, कुंड हैं आदि। तो जो प्रवाहित होने वाले हैं उनमें क्या आ जाएंगे, झरना, नदी, नाला आदि आएंगे। और जो स्थिर हैं उनमें क्या आएगा आपका, स्थिर में आपके झील हैं, तालाब हैं, कुंड है, उसमें जो कोई Ecosystem होगा वो स्थिर जल आवास में आएगा। जो मरीन Ecosystem है उसमें समुद्र एवं जो बेला संगम एवं पारिस्थितिक तंत्र होते हैं, इस प्रकार पारिस्थितिक तंत्र होते हैं, वो हैं उसके उदाहरण। ठीक है, इसके बाद आता है आपका आर्टिफिशियल Ecosystem. आर्टिफिशियल Ecosystem ये पारिस्थितिक तंत्र मानव द्वारा निर्मित एवं नियंत्रित होते हैं। यहाँ ऊर्जा के योग और जो आयोजन परिचालन है उसमें संतुलन बनाए रखा जाता है। जैसे एग्रेरियन जो फील्ड्स हैं, है ना, कृषि भूमि है, नगर हैं, औद्योगिक परिसर हैं, बांध हैं, नहर हैं आदि, ये क्या सब आर्टिफिशियल इकोसिस्टम्स हैं। तो इस तरह से Ecosystem को हम दो भागों में बांटते हैं, नेचुरल Ecosystem और आर्टिफिशियल Ecosystem. नेचुरल Ecosystem में टेरेस्ट्रियल Ecosystem और एक्वेटिक Ecosystem. एक्वेटिक Ecosystem को फर्दर दो भागों में बांट सकते हैं, फ्रेश वाटर Ecosystem और मरीन Ecosystem. आर्टिफिशियल Ecosystem के उदाहरण कृषि भूमि, नगर, औद्योगिक परिसर, बांध, नहर आदि इसके उदाहरण हैं। इसके बाद <coughs> एक बार आप जो कंपोनेंट ऑफ Ecosystem है उसके बारे में जान लीजिए। जैसा कि हमने देखा कि पारिस्थितिक तंत्र जो Ecosystem है, पारितंत्र है, उसके हम दो घटक मान के मेजर दो घटक हैं, एबायोटिक और बायोटिक हैं। लेकिन किसी क्षेत्र में यदि उसके पूरे घटकों को देखें तो हम पांच भागों में बांट सकते हैं। देखो, ओडम है, उसने 1971 में, ओडम ने 1971 के में पारिस्थितिक तंत्र के पांच अवयव बताए थे। उसने बताए थे अकार्बनिक पदार्थ, कार्बनिक पदार्थ, है ना, इनऑर्गेनिक मैटर, ऑर्गेनिक मैटर, जलवायु, उत्पादक, ठीक है, जलवायु, फिर उत्पादक प्रोड्यूसर्स, गुरु उपभोक्ता, मैक्रो कंज्यूमर्स और सूक्ष्म उपभोक्ता माइक्रो कंज्यूमर्स, इन पांच भागों में बांटा था। लेकिन वर्तमान में जो इकोलॉजिस्ट हैं, किसी भी पारिस्थितिक तंत्र को, चाहे वो टेरेस्टेरियल हो, एक्वेटिक हो या आर्टिफिशियल हो, उसको दो घटकों में बांटते हैं। पहला अजैविक घटक या पहला एबायोटिक घटक, ठीक है, इनको क्या कहते हैं, अजैविक घटक, और दूसरा बायो घटक। मेनली इसको दो भागों में बांटा जाता है।
अजैविक घटक हैं ये सभी जितने भी निर्जीव पदार्थ किसी पारिस्थितिक तंत्र में या Ecosystem पाए जाते हैं वो सब क्या है, अजैविक घटक बनाते हैं। या फिर ये कहें कि जो अजैविक घटक हैं वो पारिस्थितिक तंत्र या Ecosystem का जो फिजिकल एनवायरनमेंट है उसे बनाते हैं। ये जो एबायोटिक कंपोनेंट हैं ये भी बायोटिक कंपोनेंट के बराबर ही महत्वपूर्ण होते हैं और जो बायोटिक कंपोनेंट होते हैं उनकी जो पॉपुलेशन है इन एबायोटिक कंपोनेंट्स पर ही डिपेंड करती है। तो ओडम के अनुसार पारिस्थितिक तंत्र के अजैविक घटकों को हम तीन भागों में बांट सकते हैं, इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस, ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस और क्लाइमेटिक सब्सटेंसेस। ये तीन क्या हैं, अजैविक घटक हैं। अब इनमें जो इनऑर्गेनिक सब्सटेंस हैं इनमें कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, जल, सल्फर, फास्फोरस, ऑक्सीजन और पारिस्थितिक तंत्र में अकार्बनिक पदार्थों के रूप में ये क्या करते हैं, अजैविक घटक का निर्माण करते हैं। तो इस तरह से ये जो आप इस फिगर में देख रहे हो कि सॉल्युबल मिनरल्स हैं, वाटर है, या फिर जो ऑक्सीजन है, प्रिसिपिटेशन हो रहा है, जल, जल का प्रिसिपिटेशन मतलब वर्षा। तो इस तरह से ये एबायोटिक कंपोनेंट को हम तीन भागों में बांट सकते हैं ओडम के अनुसार, inorganic substances, organic substances and climatic factors. ये जो इनऑर्गेनिक सबस्टेंसेस हैं इनका क्या है, प्रकृति में चक्रण होता रहता है, इन पदार्थों का साइक इन पदार्थों का साइक्लिंग होता रहता है प्रकृति में, जिनको हम बायोकेमिकल साइकिल्स कहते हैं। जो ऑर्गेनिक कंपोनेंट हैं, ये जो Ecosystem है उसमें जीवों की मृत्यु के पश्चात जो पदार्थ पर्यावरण में लौटते हैं उनको हम ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस कहते हैं या उस उत्सर्जी पदार्थ, और ऑर्गेनिक डेट्रिटस भी इनको कह देते हैं। ये पारिस्थितिक तंत्र का अजैविक घटक बनाते हैं। जैसे एमिनो एसिड्स हैं, प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट है, लिपिड है। जब भी कोई प्लांट है या एनिमल है उसकी डेथ हो जाएगी, उसका डिग्रेडेशन होगा, तो इस तरह के ये जो कंपोनेंट बनेंगे वो क्या है, ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस कहलाते हैं। तीसरा जो क्लाइमेटिक फैक्टर है एबायोटिक कंपोनेंट के अंतर्गत, ये पारिस्थितिक तंत्र का एक जटिल घटक है। इसमें rain, air, light, temperature, humidity आदि जो कारक हैं वो सब इसमें इन्वॉल्व हैं। क्लाइमेटिक फैक्टर्स जो हैं इसमें बहुत सारे घटक हैं, जैसे एयर है, लाइट है, रेन है, टेम्परेचर है, ह्यूमिडिटी है, इस तरह से। तो ये जो जलवायुवीय कारक हैं ये पारिस्थितिक तंत्र में जो प्रोड्यूसर हैं और जो कंज्यूमर हैं उनकी संख्या को निर्धारित करते हैं। यानी जलवायुवीय कारक या क्लाइमेटिक फैक्टर्स हैं, ये प्रोड्यूसर और जो कंज्यूमर्स हैं उनकी जो संख्या है उसको निर्धारित करते हैं। ये कारक ही पारिस्थितिक तंत्र में पोषक पदार्थों के जो साइक्लिंग है उसको नियंत्रित करते हैं। अजैव जैविक घटकों की बात करें तो जैविक घटकों को हम दो भागों में बांटते हैं, एक तो ऑटोट्रॉफिक कंपोनेंट और दूसरे हेटेरोट्रॉफिक कंपोनेंट्स। ये बायोटिक कंपोनेंट जैविक घटक पारिस्थितिक तंत्र के दूसरे प्रमुख घटक हैं और इनका निर्माण सभी जो जीवधारी हैं वो करते हैं। पारिस्थितिक तंत्र में पौधे और जंतु साथ-साथ रहते हैं, तो जो बायोटिक कंपोनेंट में क्या आएंगे, प्लांट्स और एनिमल्स आते हैं। पहला जो ऑटोट्रॉफिक कंपोनेंट या स्वपोषी घटक हैं, ये किसी Ecosystem के वे जीव हैं जो प्रकाश संश्लेषण या रासायनिक संश्लेषण के द्वारा अपना पोषण करते हैं या अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। <coughs> मीन्स ये जो ऑटोट्रॉफिक कंपोनेंट्स हैं या ये जो जीव हैं, ये प्रकाश संश्लेषण या रासायनिक संश्लेषण के द्वारा स्वयं अपना भोजन बना, बना का निर्माण करते हैं, इसलिए इनको स्वपोषी कहते हैं। तो भोजन निर्माण की क्षमता मेनली हरे पादप जिनमें क्लोरोफिल होती है उनमें, या जो बैक्टीरिया होते हैं जिनमें या तो फोटोसिंथेसिस की कैपेसिटी होगी या फिर केमिकल सिंथेसिस, रसायन संश्लेषण की क्षमता होगी। तो इसमें हरे पादप और प्रकाश संश्लेषी और रसायन संश्लेषी जो जीवाणु हैं वो आते हैं, वो सभी, ये सभी मिलके क्या कहलाते हैं, प्रोड्यूसर्स कहलाते हैं। और ये जो प्रोड्यूसर्स हैं, ये जो भोजन बनाते हैं, यही भोजन जो हेटेरोट्रॉफ्स हैं या परपोषी घटक हैं Ecosystem के, उनके लिए भोजन के रूप में काम आता है। वास्तविकता तो यह है कि जो ये प्रोड्यूसर हैं पौधे, प्रकाशीय ऊर्जा को जटिल कार्बनिक पदार्थों की रासायनिक जो स्थितिज ऊर्जा होती है, पोटेंशियल केमिकल एनर्जी होती है, उसमें परिवर्तित कर देते हैं। इसलिए इनको कन्वर्टर भी कहते हैं। प्लांट्स को और जो, अ, फोटोसिंथेटिक और केमिकल सिंथेसिस करने वाले जीवाणु हैं, इनको हम कन्वर्टर्स के नाम से भी जानते हैं। तो ये कन्वर्टर्स हैं। हेटेरोट्रॉफिक जो कंपोनेंट हैं, इसमें Ecosystem के वो जीव आते हैं जो अपना कार्बनिक भोजन है उसको या ऑर्गेनिक जो फूड है उसको खुद सिंथेसिस नहीं कर पाते, बल्कि प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से ये जो ऑटोट्रॉफिक कंपोनेंट हैं उनके द्वारा निर्मित भोजन है उस पर निर्भर रहते हैं। इसलिए इनको हम परपोषी उप या उपभोक्ता, हेटेरोट्रॉफ्स या कंज्यूमर्स कहते हैं। ये जीव अपने पोषण के लिए उत्पादकों पर निर्भर रहते हैं। फर्दर हम जो ये कंज्यूमर्स हैं इनको भी दो भागों में बांट सकते हैं, एक मैक्रो कंज्यूमर्स या गुरु उपभोक्ता, दूसरा माइक्रो कंज्यूमर्स और डिकम्पोजर्स। ठीक है, तो इस तरह से ये किसी Ecosystem में जो उसके कंपोनेंट में आपस में जुड़े होते हैं, प्रिसिपिटेशन होता है, कोई प्लांट है, ये ग्रीन है, क्लोरोफिल है इसके अंदर, ये जो सौर ऊर्जा है उसको यूज़ करेगा और फोटोसिंथेसिस करेगा, तो प्रोड्यूसर हो गया ये। इसके ऊपर दूसरे जो जीव हैं वो डिपेंड रहेंगे, ठीक है, छोटे-छोटे जीव हैं वो इससे भोजन लेंगे, प्राइमरी कंज्यूमर्स कहलाएंगे। फिर उनके ऊपर उस, उसको खाने वाले जीव होंगे जो सेकेंडरी कंज्यूमर्स कहलाएंगे, फिर टॉप कंज्यूमर्स होंगे। तो इस तरह से ये, ये कोई Ecosystem है उसमें ये सारे कंपोनेंट आपस में जुड़े हुए होते हैं। तो जो <coughs> ठीक है, इसको इतना ही छोड़ देते हैं। ये जो उपभोक्ता हैं, मैक्रो कंज्यूमर्स हैं, इसमें वो सभी जीव आते हैं जो कार्बनिक भोजन को ग्रहण कर उनका पाचन करते हैं तथा सरल कार्बनिक पदार्थों में परिवर्तित करते हैं। गुरु उपभोक्ता का भोजन पौधे और जंतु होते हैं। ये शाकाहारी हो सकते हैं या फिर मांसाहारी हो सकते हैं, हर्बीवोरस हो सकते हैं या कार्निवोरस हो सकते हैं, और कई बार ये सर्वाहारी भी होते हैं, ओमनिवोरस। इसके अलावा जो पारिस्थितिक तंत्र है वो किसी स्थान के आधार पर भी उसको हम कह देते हैं, जैसे पॉन्ड Ecosystem, तालाब पारिस्थितिक तंत्र। तालाब पारिस्थितिक तंत्र पारिस्थितिक तंत्र का एक आइडियल एग्जाम्पल है। यहाँ पर ये छोटा पारिस्थितिक तंत्र है और पारिस्थितिक तंत्र में पाए जाने वाले जो संरचनात्मक और फंक्शनल जो करेक्टरिस्टिक्स होती हैं वो स्पष्ट पाई जाती हैं और उनके बीच में कोऑर्डिनेशन बहुत स्पष्ट पाया जाता है। तालाब जो पारिस्थितिक तंत्र है उस तंत्र में क्या-क्या घटक पाए जाएंगे? जैसे अजैविक घटक पाए जाएंगे, एबायोटिक बायोटिक कंपोनेंट पाए जाएंगे, प्रोड्यूसर्स होंगे, कंज्यूमर्स होंगे, फिर मैक्रो कंज्यूमर्स होंगे कंज्यूमर्स में, और माइक्रो कंज्यूमर्स होंगे। किसी भी तालाब पारिस्थितिक तंत्र की हम बात करें तो इसमें अजैविक घटक सारे प्रकाश, ताप, वाटर, ठीक है, और कई इनऑर्गेनिक कंपोनेंट और ऑर्गेनिक कंपोनेंट होंगे, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, फास्फोरस, कैल्शियम, इस तरह के सारे। और जो इसके बायोटिक कंपोनेंट की बात करेंगे हम, तो किसी तालाब में बायोटिक कंपोनेंट में पहले कौन से होंगे? प्रोड्यूसर्स होंगे। ये जो अन्य पारिस्थितिक तंत्र हैं, टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम्स हैं, उसकी, उसके सापेक्ष यहाँ पर हरे पौधे जो होते हैं उनके सापेक्ष यहाँ पर जो जीव होते हैं वो क्या कहलाते हैं? प्रोड्यूसर्स कहलाते हैं। ठीक है, इसमें प्रोड्यूसर्स क्या होंगे? जो रूटेड या फ्लोट, फ्लोटिंग प्लांट्स हैं तालाब के अंदर वो होंगे। ठीक है, जो उत्पादक का कार्य करेंगे, जैसे हाइड्रिला है, यूट्रिकुलेरिया है, बेलिस्नेरिया है, इस तरह के बहुत सारे जो फ्लोटिंग और रूटेड प्लांट्स हैं वो प्रोड्यूसर का काम करते हैं। इसके अलावा फाइटोप्लैंक्टन्स होंगे जो तालाब पारिस्थितिक तंत्र में पादप प्लवक के रूप में ही मुख्य रूप से उत्पादक का कार्य करते हैं। ये स्वच्छ फ्लोटेड प्लांट्स होते हैं। ठीक है, फाइटोप्लैंक्टन्स क्या होते हैं? माइक्रो फ्लोटिंग प्लांट्स होते हैं, जैसे यूलोथ्रिक्स है, स्पायरोगायरा है, वॉलवॉक्स है, इस तरह से। इसके बाद जो दूसरा कंपोनेंट जो होगा वो कंज्यूमर्स, वो पारिस्थितिक तंत्र के बेसजीव जीव हैं जो कि उत्पादकों द्वारा, प्रोड्यूसर्स द्वारा जो इसमें तालाब Ecosystem में जो भोजन संश्लेषित किया है उसका उपयोग करते हैं। और इसमें जो कंज्यूमर्स हैं वो तीन स्तर के होंगे, प्राइमरी कंज्यूमर्स, सेकेंडरी कंज्यूमर्स और टर्सरी कंज्यूमर्स। प्राइमरी कंज्यूमर्स में किसी भी जो पॉन्ड Ecosystem है उसमें जो प्राइमरी कंज्यूमर्स हैं वो जू प्लैंकटन और बेंथोज होते हैं। ठीक है, प्राणी प्लवक या तलवासी बेंथोज होते हैं। तो तालाब में प्रमुख प्राणी प्लवक क्या होंगे? प्रोटोजोन्स होंगे, कुछ इंसेक्ट्स हो सकते हैं, लार्वा हो सकते हैं, कुछ क्रस्टेशियंस हो सकते हैं, जैसे कॉपीपोड है, डेफनिया है आदि। तो ये सब इसके प्राइमरी कंज्यूमर्स होंगे। सेकेंडरी कंज्यूमर्स का उदाहरण किसी पॉन्ड Ecosystem में मैक्सिमम कार्निवोरस होते हैं, ठीक है, जो इस तरह के जो हार्बीवोरस हैं उनको अपना भोजन के रूप में शिकार करते हैं, ठीक है। तो तालाब में पाई जाने वाले कुछ कीट हैं, इंसेक्ट्स हैं, वो होंगी या कुछ मछलियाँ होंगी जो इन जू प्लैंक्ट प्लैंकटॉन्स और बेंथोज हैं उनको भोजन श्रृंखला में ग्रहण करेंगी। टर्सरी कंज्यूमर्स में कार्निवोरस जीव आएंगे जो प्राथमिक मांसाहारियों को अपना आहार बनाते हैं। इसमें मुख्य रूप से बड़ी जो मछलियां होंगी वो आएंगी। और इसके बाद जो फाइनली माइक्रो कंज्यूमर्स या डिकम्पोजर्स होंगे, ये वे अपघटक जीव हैं जो मृत उत्पादकों और उपभोक्ताओं के शरीर पर आक्रमण कर उनको अपघटित करते हैं तथा उनके शरीर में उपस्थित जो अकार्बनिक और कार्बनिक पदार्थ हैं उनको पॉन्ड Ecosystem में पुनः लौटाते हैं। तो इसमें बैक्टीरिया और फंगस मेनली डिकम्पोजर के रूप में कार्य करते हैं। तो आज हमने कॉन्सेप्ट ऑफ Ecosystem को जाना, इसमें Ecosystem की जो परिभाषा है उसको जाना, इसके करैक्टरिस्टिक्स हैं उसको जाना, eco characteristic, fundamental characteristic of ecosystems को जाना, टाइप्स को जाना और पॉन्ड जो Ecosystem है, होता है उसके कंपोनेंट को डिटेल में देखा। तो इस तरह से ये कॉन्सेप्ट ऑफ Ecosystem ख़त्म होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम दूसरा टॉपिक लेंगे, इकोलॉजिकल सक्सेशन लेंगे अगले वीडियो में। और आपको यदि ये वीडियो पसंद आ रहे हैं, अच्छे लग रहे हैं और आपके कॉन्सेप्ट यदि क्लियर हो रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करो और सब्सक्राइब करो, जिससे आपको वीडियो टाइम से मिलता रहे और आप एक बार उसको देख के अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर करके अपनी जो भी बुक्स आप पढ़ रहे हो उसमें से पढ़ो, समझो। हम जो ई कंटेंट दे रहे हैं उसको भी थोड़ा देखते रहो, ठीक है। Thank you.